Hello everyone, welcome back to your, और ये हूँ मैं, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है, आपको पता है, बिल्कुल बेहतरीन फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। आज की क्लास हमारे लिए बहुत ही एक्साइटमेंट वाली क्लास होगी, क्योंकि आज हम अपने Animal Kingdom की आखिरी class Mammalia के बारे में पढ़ने वाले हैं। ह्यूमन बीइंग्स भी एक मैमल्स ही होते हैं। लास्ट क्लास में हम लोग एवीज के बारे में पूरी चीजें खत्म कर चुके हैं, सब कुछ पढ़ लिया है, कुछ भी नहीं बाकी है। एनसीईआरटी बूटी पढ़ के इसको रिवाइज भी कर लिया है। आज हम लोग बात करने वाले हैं class Mammalia की। देखिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट वाली क्लास है। It is very very good, very very adventurous class. देखिए क्या है, मैमल्स का नाम मैमल क्यों पड़ा, सबसे पहले तो हम लोग ये जानेंगे। इट इज़ अ ब्यूटीफुल हाथी, ठीक है, एलिफेंट। तो मैमल्स का नाम मैमल्स क्यों पड़ा, सबसे पहले हम लोग इस बारे में बात करेंगे। देखिए क्या होता है, मैमल्स का नाम मैमल्स इसलिए पड़ा क्योंकि इनके पास होती है मेमोरी ग्लैंड। क्या होती है इनके पास? They have mammary gland. Mammary gland क्या होती है? मेमोरी ग्लैंड वो ग्लैंड है जिसमें माँ के पास, एक्चुअली ह्यूमन में दोनों के पास मेमोरी ग्लैंड होती हैं, चाहे मेल की बात कर लें या चाहे हम फीमेल की बात करें। पर मेल और फीमेल में आपको पता अंतर क्या होता है? जो फीमेल होती है उसमें मेमोरी ग्लैंड जो होती है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं होती, जबकि बहुत एक्टिव होती है, सॉरी फीमेल में तो बहुत एक्टिव होती है, मेल्स में मेमोरी ग्लैंड्स हैं बट वो एक्टिव नहीं होती। यही अगर आप प्रोटोथीरियंस जो कि मैमल्स हैं, अगर उनके बारे में बात करेंगे तो उनके में मेल और फीमेल जो है उन दोनों में मेमोरी ग्लैंड एक्टिव होती है, दोनों बच्चों को दूध पिला सकते हैं। तो मैमल्स का नाम जो मैमल इसलिए पड़ा क्योंकि मेमोरी ग्लैंड के एक्टिवेशन की वजह से। Females have the active mammary gland, जबकि males do not have active mammary glands. That is why this class is called as mammals. Now let's start with the general characteristics of the mammals. शुरू करें। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स। कोई भी मैमल जो होता है वो <clears throat> कैसा हो सकता है। हालांकि बहुत सारे कैरेक्टर्स आप ऑलरेडी इसके जानते हैं और हम लोगों ने बहुत सारे डिस्कस भी कर लिए हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट कि सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि क्या है, मतलब पहले हैबिटाट बात कर लीजिए। बताइए मुझे कहाँ कहाँ रहते हैं मैमल्स, कहाँ कहाँ आपको दिखाई दिए हैं आज तक मैमल? जंगल में दिखाई देते हैं, घर पे आपके दिखाई देते हैं, इतने सारे गाय भैंस बकरी बिल्ली तो आपको इधर उधर घूमते दिखाई देते होंगे, चूहा वूहा, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि दुनिया में, धरती में जहाँ जीवन है वहाँ पर मैमल्स हैं। चाहे आप बात करें वेल की, डॉल्फिन्स की, ये सब क्या है, they all are mammals present into the aquatic environment. So Mammals can be present everywhere, they are cosmopolitan और यूबिक्यूटस, ये हर जगह पाए जा सकते हैं। हैबिटेट इज वेरी यूनिवर्सल, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। सो हैबिटेट की बात कर लेते हैं। हैबिटेट ये देखो लिखा ही हुआ है, कॉस्मोपॉलिटन, हर जगह, अ, पाए जा सकते हैं। नाउ कैरेक्टर्स में सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है, दे आर वार्म ब्लडेड, ठीक है। तो एव्स में आप लोगों ने पढ़ लिया था कि all the Aves are warm blooded, now they are also warm blooded, कोई टेंशन की बात नहीं है। मैमल्स को अगर बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ वीवीपैरस हो सकते हैं, मतलब कि बच्चे दे सकते हैं, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है आपकी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी मैमल जो होता है वो अंडे भी दे सकता है, बच्चे भी दे सकता है, और बच्चे जन्म देने के बावजूद वो अपने पाउच में भी रख सकता है, और फिर जब वो डेवलप हो जाएंगे तो बाहर कर सकता है। So they can be oviparous, they can be viviparous and they can be ovoviviparous, ठीक है। बॉडी, तुम तो सिर्फ अपने आप को ध्यान में रखो, मैमल्स पढ़ रहे हो ना, तो तुम तो सिर्फ अपने आप को ध्यान में रखो, ठीक है। बहुत गर्मी है तो जब अपन जल्दी से देखते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। सो बॉडी जो है, they have head, look at, look at me यार, अपने आप को मत देखो। They have head, they have neck, they have trunk, they have tail. Madam अपने पास तो नहीं है tail, but you have tail bone ना बच्चों, तो तुम्हारे पास टेल बोन तो है, इसका मतलब ये कि तुम्हारे एंसेस्टर के पास जो है वो टेल बोन रही होगी, रही होगी कि नहीं रही होगी? तो एंसेस्टर के पास तो भैया ऐसा है कि टेल बोन तो डेफिनेटली रही होगी, ठीक है। बाद में टेल बोन का काम खत्म हो गया, बाद में टेल बोन का काम खत्म हो गया तो कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि पूंछ का काम आप क्या करोगे, ह्यूमन बीइंग कहाँ पूंछ लेके घूमेगा, तो टेल का काम खत्म हो गया, but still we have tail bone, ठीक है। नाउ अब हम लोग एक एक सिस्टम के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग किसके बारे में बात करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम। अच्छा देखिए, सॉरी रेस्पिरेटरी सिस्टम। मैंने डाइजेस्टिव की क्यों नहीं बात की, क्योंकि डाइजेशन में ऐसा हमारे पास कुछ अलग सा नहीं है जो किसी और के पास नहीं होता। पर रेस्पिरेशन की मैंने पहले क्यों बात की वो मैं अब आपको समझा रही हूँ। देखिए क्यों मैंने बात की रेस्पिरेशन की, पहले बात करने का सिर्फ और सिर्फ कारण ये है कि वी हैव डायफ्राम बच्चों, ठीक है। We have diaphragm, it, it shapes like this. So we have dome shaped diaphragm in the lower side of the lungs. Actually mammals का ये कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होता है डायफ्राम। समझ में आई बात? किसी और क्लास के पास, किसी और ग्रुप के पास डायफ्राम नहीं होता, but mammals have the diaphragm. What the diaphragm will do, क्या करेगा diaphragm? Diaphragm will separate the thoracic cavity and the abdominal cavity. Getting my point? What the diaphragm will do? Diaphragm will separate the thoracic cavity and the abdominal cavity because it is a division characteristics and also helps in respiration. So mammals के पास ही होता है, किसी और के पास डायफ्राम नहीं हो सकता, ये चीज आपने याद रखनी है।
ठीक है, ये फर्टिलाइजेशन में क्यों आ गए हम लोग? Okay, so diaphragm is present. Now let's talk about the lungs. We have lungs. Okay, respiration पूरा बात कर लेते हैं हम लोग। तब सब, सबसे पहले तो रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन सिस्टम में सबसे पहले अपने पास है डायफ्राम, ठीक। Now we have lungs. Now what we have, we have lungs, ठीक है, वी हैव टू लंग्स ना। Lungs is covered by a membrane called as pleural membrane, ठीक है। Lungs is covered by a membrane called as, मैं एक एक चीजें बता रही हूँ मैमल्स के बारे में, ठीक है। Pleural membrane, done. And in between the two membrane there is a fluid called as pleural fluid. So we have lungs for the, um, gas के एक्सचेंज के लिए। The lungs is covered by a membrane called as pleural membrane. In between the membrane there is a fluid called as pleural fluid जो कि उसको शॉक से बचाता है, ठीक है। So lungs is the site of gases exchange by the process of diffusion. कोई दिक्कत परेशानी इसमें, कोई परेशानी तो नहीं ना। अगली बात हम क्या करने वाले हैं वो ध्यान से समझो। रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको क्लियर हो गया। We have diaphragm, we have lungs, we have tracheal system. कहाँ पे पढ़ा हम लोगों ने? कॉकरोच में पढ़ा था हम लोगों ने, ऑर्थ्रोपोडा में हम लोगों ने ये चीज पढ़ी थी। कॉकरोच में हम लोगों ने पढ़ा था कि we have tube system but we don't have lungs. Human beings या मैमल्स में ट्यूब तो सिस्टम होता ही है, but all the tubes will open into the lungs. Okay, so we have a lung system, we have well developed respiratory system. We inhale the air from the outer side, uh, by the help of the nostril, then we inhale, then it will go to the nasal passage, then it will goes into the trachea, then it will goes into the bronchus, bronchi, bronchiole and your lungs. ठीक, कोई दिक्कत परेशानी? We have external nostril too. ठीक है, कोई चीज और बची क्या? तो हमारे पास एक ट्यूबुलर सिस्टम होता है, एक लंग होता है जो कि साइट ऑफ गैसेस एक्सचेंज होता है। ये ऑल मैमल्स में सेम है। आगे बढ़े, आ जाओ, आगे की बात करते हैं। चलिए, डाइजेस्टिव सिस्टम, अ, नहीं है क्या? है क्या, है क्या, है क्या? <laughs> सो रेस्पिरेटरी सिस्टम के बाद अगली बात जो है वो क्या है? रेस्पिरेटरी सिस्टम के बाद मैं अब आपको बताना चाहूंगी डाइजेस्टिव सिस्टम। नंबर 2 पे हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम समझते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम में alimentary canal is present. Why मैंने सिर्फ और सिर्फ एक लाइन लिखी है? क्योंकि अगला जो चैप्टर है वो शायद यही हो, और अगर नहीं भी हो तो आपको समझना जरूरी है कि कौन-कौन से पार्ट हैं वो एलिमेंट्री कैनाल के होते हैं मैमल्स में। सु-, सुने ध्यान से। सबसे पहले हम लोग कोई भी खाना, कोई भी, अ, डाइजेस्टिव सिस्टम की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग दांतों की बात कर लेते हैं। जब भी आप कोई खाना चबा, अ, मुंह में रखते हैं then you will chew it.
ठीक है, आप उसको क्या करते हो, चबाते हो। ठीक है, चबाओगे किसके माध्यम से? You have different types of teeth into your buccal cavity, isn't it? कौन से टाइप के टूथ होते हैं आप खुद सोचिए ना, कौन से प्रकार के दांत होते हैं? क्या आप अपने दांतों को जबड़ों से अच्छे से हिला सकते हैं? मतलब आपको कोई आसानी से ऐसे टप से कर दे तो क्या आप, आपका दांत हिल जाएगा? नहीं। इसका मतलब ये कि जो आपके दांत होते हैं वो आपके जबड़े से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट शो करते हैं। This type of teeth is called as thecodont teeth. So mammals have the thecodont teeth now. Mammals में दांत जीवन में दो या कई बार आ सकते हैं। So they have polyphyodont, diphyodont. Now we have different types of teeth into our mouth like incisors, canine, premolars and molars. So we have heterodont teeth. ठीक है, so this is the dentition कि ह्यूमन बीइंग या मैमल्स में अलग-अलग प्रकार का डेंटिशन हो सकता है। खाना चबाने के बाद you have different types of salivary gland, you have three pair but the cat have four pairs. इस तरीके से जानवरों में सलाइवरी ग्लैंड्स होती हैं, नंबर अलग-अलग हो सकता है। ठीक है, तो सलाइवरी ग्लैंड क्या करती है, चबाए हुए खाने में सलाइवा को मिक्स करती है। ठीक है, जिससे खाना आपका चिकना हो जाता है, गोल हो जाता है और सरक कर नीचे चला जाता है। सलाइवरी ग्लैंड के बाद हम लोग किस चीज़ के बारे में बात करेंगे, खाना मिक्स हो गया, टंग की हेल्प से उससे मिक्स किया। मैमल्स में have well developed taste buds, मतलब उनको पता है कि उनको अब मीठा खाना है, मतलब उनको अब पता है कि उनको अब तीखा खाना है, मतलब they identify the taste, it is a मीठा, it is a sour, it is salt, it is anything. ठीक है, so they can easily, this is सड़ा, दिस इज नॉट सड़ा, तो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं because we have well developed teeth, uh, uh, tongue, sorry. ठीक, then the food is, uh, food will goes on into the esophagus, then esophagus to stomach, stomach to large in, in small intestine to large intestine, then it will excreted out. So we have well developed excretory system. We don't have cloaca, we have anus. ठीक है, जिससे हम खाने को बाहर करते हैं। ठीक है, सो डाइजेस्टिव सिस्टम आपको समझ में आया। Look at this, we, uh, human being have the mouth, teeth, tongue, epiglottis, जो कि, uh, आपके विंड पाइप के ऊपर का ढक्कन होता है, salivary gland, pharynx, oesophagus, liver, stomach, gall bladder, pancreas, large intestine, small intestine, appendix, rectum, anus. Appendix human being में, ये मैमल्स में गाय भैंसों में एक्टिव होता है पर ह्यूमंस में एक्टिव नहीं होता। Now next thing, so we have thecodont, heterodont, diphyodont, और हमारे जो है चार प्रकार के दांत होते हैं। ओके, नाउ रेस्पिरेशन फिर से कैसे आ गया, बता दिया था मैंने कि we have four pairs, four, two pairs of lung, sorry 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 sorry, ये भूल जाओ, फोर पेयर किसके पास होते हैं भैया, दो पेयर। ठीक है, नाउ हम लोगों ने बर्ड्स में पढ़ा कि वी साउंड बॉक्स के नाम पर क्या है, साउंड बॉक्स के नाम पर वी हैव सिरिंक्स।
ठीक है। बट अगर आप बात कर रहे हैं किसकी, मैमल्स की, अगर आप किसकी बात कर रहे हैं प्यारे बच्चों, मैमल्स की, तो सारे जहां से अच्छा गाना कैसा बेहतरीन लग रहा है, because we have well developed larynx which contain two types of sound vocal cords, true and false. ये मैंने रेस्पिरेटरी में पढ़ाया है, ठीक है। तो लैरिंग्स जो होता है वो साउंड प्रोडक्शन करने के लिए होता है और ये एक साउंड ऑर्गन कहलाता है, ठीक है। कोई दिक्कत? सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, okay okay okay. Circulatory system की बात अगर हम लोग कर रहे हैं तो लास्ट क्लास में भी मैंने आपको समझाया था कि सर्कुलेटरी सिस्टम जैसे हिपैटिक पोर्टल सिस्टम होता है, तो जो फोर चैम्बर्ड हार्ट वाले ह्यूमन ह्यूमन बींग्स क्या मैमल्स तो फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, इन सब में हिपैटिक पोर्टल सिस्टम पाया जाता है। ये मैंने एवीज में और उसके पहले रेप्टाइल्स वगैरह में भी बताया। तो जिनके में भी फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है उनके में हिपैटिक पोर्टल सिस्टम भी होता है, ठीक है। So we have hepatic portal system, we have four chambered heart, we have well developed heart, two auricle, two ventricle. हमारी आरबीसीज की बात करें तो थोड़ी सी अलग टाइप की है, ध्यान से समझे क्या है हमारी आरबी। आपको ये समझ में आया कि we have four chambered heart, it is a respiratory system, ठीक है। तो सर्कुलर है, non nucleated except llama and camel, ठीक है। लामा और कैमल जो होते हैं इनकी आरबीसी न्यूक्लिएटेड होती है, बाकी सबकी Mammalia में आरबीसी राउंड होती है और न्यूक्लिएटेड नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि जरूरत ही नहीं न्यूक्लियस की, इनको डिवाइड होना नहीं, बस बनना है और मर जाना। बनेंगे कहाँ? बोन मेरो में ना। So this is the respiratory system. Look at this nose, यहाँ से हवा जा रही, माउथ, ट्रैकिया, लंग्स, फूल रहा है, पिचक रहा है। एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए we have well developed kidney, ठीक है। We have well developed kidney into our body and all the जो किडनी है आपकी वो कैसी है? किडनी है आपकी मेटानेफ्रिक किडनी। कैसी है बच्चों? मेटानेफ्रिक किडनी, ठीक है। मेटानेफ्रिक मतलब यहाँ पे हो गया एब्डोमिनल कैविटी में, यूरेटर है, यूरिनरी ब्लैडर है, यूरिथ्रा है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। एंडोस्केलेटन, एंडोस्केलेटन की बात करें, बताइए कितनी बोन्स हैं आपके पास? You have so many bones, ठीक है। Frontal, parietal, occipital, temporal, carpals, metacarpals, tarsus, बहुत सारी, ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, बहुत सारी बोन्स हैं आपके पास, हैं कि नहीं? इसका मतलब ये कि आपका जो एंडोस्केलेटन बना हुआ है वो एक्चुअली बोन्स का बना हुआ है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बता रही हूँ वो ध्यान से सुनिए। इनका जो स्कल होता है वो डाइकॉन्डाइलिक होता है। पते की बात है, मोनोकॉन्डाइलिक था एव्स में, रेप्टाइल्स में भी। इनका जो स्कल होता है वो डाइकॉन्डाइलिक, इट इज लाइक, तो ये है आपकी vertebral column and it is your dicondylic skull. ये ऐसा आएगा और ऐसा फंस जाएगा। इसकी वजह से आप क्या करते हैं, you show the yes.
Yes and you show the no movement, ठीक है। मतलब आपका जो, जो स्कल होता है वो अच्छा मूवेबल होता है, कोई टेंशन नहीं है उसमें, मतलब ठीक ठाक मूव कर जाता है, ठीक है। तो you show, you can show the yes and no movement by the dicondylic skull, ठीक है। नाउ नर्वस सिस्टम बताइए, बताइए मुझे। कभी भी अगर आपके स्कूल में टीचर बोलते हैं तो क्या आप सोचते हैं हाँ, क्या बोल रहे हैं आप, फिर से बोलिए, एक आध बार होता है, पर you have well developed that nervous system ना, you have well developed nerves, you have uh, 12 pair cranial nerves, you have 31 pair spinal nerves, so we have, you have so many types of nerves जो कि कोऑर्डिनेशन करने के काम आती हैं। समझे नहीं समझे आप? सो नर्वस सिस्टम में cerebrum and cerebellum are very complex. Cerebrum is the part of forebrain and cerebellum is the part of hindbrain. Cerebrum किसी भी चीज को ना कोऑर्डिनेट करने में मदद करता है। मैं बोलती हूँ ए, तो सामने वाला बोलेगा, समझ जाएगा कि डर गए हैं, अपन को ये काम नहीं करना है। तो cerebrum high thinking skills, reading and writing skills, ये सब मेंटेन करता है। जबकि सेरिबेलम आपके बॉडी पॉस्चर को मूव करता है, मतलब चलना है, रुकना है, कूदना है, फानना है, गिरना है, बॉडी पॉस्चर को सेरिबेलम मेंटेन करता है। सो ह्यूमन बींग्स या मैमल्स में नर्वस सिस्टम वेल डेवलप्ड होता है, वर्टिब्रल कॉलम होती है अपने पास, स्पाइनल कॉर्ड होती है अपने पास, 31 पेयर स्पाइनल नर्व्स होती हैं, 12 पेयर क्रेनियल नर्व्स होती हैं, तो कोई टेंशन तो बिल्कुल भी नहीं है, बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स में ये नर्व्स जाती रहती हैं, ठीक है। So nervous system is highly developed, ठीक है। अब अपन बात करते हैं किसकी, सेंसरी। अच्छा ना, इसकी बात कर रहे हैं तो एक और चीज बता दूं मैं आपको, सेरिब्रम की बात कर रहे हैं। सेरिब्रम के ना बच्चों ऐसे पार्ट होते हैं, देखो सेरिब्रम जो होता है ना वो जनरली ऐसा वॉलनट टाइप का दिखाई देता है, तो दो भागों में रहता है। तो आपके इन दोनों भागों के बीच में, ध्यान से देखो, इन दोनों भागों के बीच में ऐसा एक टिश्यू लाइक स्ट्रक्चर होता है, it is called as corpus callosum, ठीक है। क्या कहते हैं इसको हम लोग, इसे हम कहते हैं कार्पस कैलोसम। कार्पस, यहाँ पे लिख दे रही हूं मैं, कैलोसम। आई बात आपको मेरी समझ में? सो नर्वस सिस्टम की हम लोग बात कर ही रहे हैं तो आपको ये बात समझनी जरूरी है कि नर्वस सिस्टम में we have cerebrum and cerebellum. Cerebrum के जो दोनों पार्ट होते हैं वो एक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड रहते हैं जिन्हें हम कार्पस कैलोसम कहते हैं। Corpus callosum is another character of the mammals, please always remember this.
ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? Now let's talk about the sensory organ. है सेंसरी ऑर्गन में अभी तक आप लोगों ने कहीं भी एक्सटर्नल ईयर के बारे में नहीं सुना था, ठीक है, पर अब आपको एक्सटर्नल ईयर दिखाई देगा, आपको ईयर पिन्ना दिखाई देगा, ठीक है, इट इज लाइक दिस, ये वाला ईयर पिन्ना। आपको अपने कान में वेल डेवलप्ड बोन्स दिखाई देंगी, मतलब मैलियस, इंकस, स्टेपिस, ठीक है। तो आपके मिडिल ईयर में आपको कॉक्लिया दिखाई देगा, ठीक है। We have round canal present into our internal ear called as middle ear to internal ear called as cochlea, जो कि साउंड का ट्रैवलिंग टाइम बढ़ाता है। वी हैव ऑटोलिथ डस्ट होती है, बहुत सारी कहानी है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया नाउ, तो कान हो गया आपका, कोई टेंशन तो नहीं इसमें। अगली बात करते हैं सेक्सेस। देखिए सेक्सेस जो होते हैं मेमेलियाज के, वो जन mammalia के वो जनरली यूनिसेक्सुअल होते हैं, ठीक है। मेल और फीमेल जो होते हैं इनमें क्या होते हैं, वो अलग-अलग होते हैं, मतलब लड़की लड़का, चूहिया चूहा, ठीक है, और शेरनी शेर, आप बहुत कॉमन सी चीज़ है। तो, अ, सेक्सेस जो होते हैं वो यूनिसेक्सुअल होते हैं। नाउ फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल होता है because they have copulatory organ. Reproduction की बात कर ही रहे हैं तो मेल में रिप्रोडक्शन के नाम पर ध्यान समझिए, मेल पर अपने पास क्या होता है, टेस्टिस, ठीक, और फीमेल में अपने पास क्या होता है भैया, ओवरी, ठीक है। टेस्टिस क्या प्रोड्यूस करता है, स्पर्म, ठीक है, ये बताने की जरूरत नहीं थी हालांकि मुझे। और ओवरी क्या प्रोड्यूस करती है, ओवा, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई कि मेल क्या प्रोड्यूस करता है, मेल के पास क्या होता है, टेस्टिस, और फीमेल के पास क्या होती है, ओवरी। टेस्टिस किसके अंदर होता है, टेस्टिस एक पाउच के अंदर होता है जिसे आप कहते हैं स्क्रोटल सैक। ये मैमल का कैरेक्टर है। फीमेल ओवरी जो होती है वो जो है एब्डोमिनल कैविटी में होती है, उससे आपकी ओविडक्ट जुड़ी होती है जो कि यूट्रस में खुलती है, ठीक है, ओके। नाउ तो फर्टिलाइजेशन क्या होता है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है because we have copulatory organ. हमारे पास क्या होता है, कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है। कॉपुलेटरी ऑर्गन मतलब we have penis like structure, तो we can insert the penis into the female body and then male easily releases his sperm to the female without any interruption, ठीक है। एग्स, अच्छा मैं आपको बताने वाली थी गेस्टेशन, इसको आप जेस्टेशन पीरियड भी कह देते हैं। देखिए फर्टिलाइजेशन इंटरनल है, इसका मतलब ये कि स्पर्म एंड ओवा दोनों आपस में फ्यूज होते हैं, स्पर्म एंड ओवा दोनों आपस में फ्यूज होते हैं, कोई टेंशन इसमें नहीं ना। तो स्पर्म एंड ओवा दोनों फ्यूज हो गए, इन्होंने जायगोट बनाया, जायगोट जाकर ये जो आपका यूट्रस होता है वहाँ पे जाके इम्प्लांट हो जाता है। हर मैमल का गेस्टेशन पीरियड, जेस्टेशन पीरियड अलग-अलग हो सकता है। ह्यूमन बीइंग का नौ महीने होता है। नौ महीने पे माँ और बच्चे के बीच में एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक या टिश्यू डेवलप हो जाता है, जिसे हम कहते हैं प्लेसेंटा। क्या कहते हैं बच्चों? Placenta. Placenta is the characteristics of the mammal, please always remember this, ठीक है। तो नौ महीने जब गर्भ में माँ अपने बच्चे को रखती है तो कुछ समय के बाद माँ और बच्चे के बीच में एक टिश्यू डेवलप हो जाता है जिसे हम कहते हैं प्लेसेंटा। अब माँ जो भी खाती है वो बच्चे को आसानी से मिलता है through this structure called as placenta. कोई दिक्कत परेशानी इसमें? So placenta is the another characteristics of this human being, ठीक है। अब ध्यान से समझेंगे। अब ह्यूमन बीइंग के वॉर्म के अंदर या किसी भी मैमल के अंदर जो बच्चा है वो डेवलप हो रहा है। अब बच्चे के ऊपर एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक, एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन को, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक क्यों कह रहे हैं, एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन डेवलप हो जाती है, जैसे कि कोरियन, एमनियन, एलेंटॉइस और यॉक्से की मैंने लास्ट क्लास में भी आपको बताया था, ठीक है। इसके अंदर बच्चा डेवलप होता है, प्लेसेंटा से माँ उसे न्यूट्रिशन देती रहती है। पर बहुत सारे जो मैमल्स होते हैं वो बच्चे देने वाले नहीं होते। आई बात समझ में? There are so many mammals जो कि बच्चे देने वाले नहीं होते हैं, वो अंडे देते हैं, ठीक है। तो इवन मैं आपको बताऊं, जो जैसे मान लीजिए जाइगोट ह्यूमन बीइंग में इम्प्लांट हुआ तो अल्टीमेटली वो भी तो था एक फर्टिलाइज्ड अंडा ही ना। तो जो ह्यूमन बीइंग में या किसी भी के भी मैमल में जो भी अंडे होते हैं ना, वो हमेशा माइक्रोलेसिथल होते हैं, माइक्रोलेसिथल या एलेसिथल, क्योंकि इनमें यॉक का अमाउंट जो होता है वो बहुत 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 कम होता है। जबकि आप किसी और अंडे, एव्स के अंडे को देखो तो उसमें भयंकर यॉक होता है, तो उसमें कोई टेंशन नहीं है। इसमें यॉक का अमाउंट बहुत ज़्यादा कम होता है। आई बात समझ में? तो इनके जो अंडे होते हैं वो एलेसिथल या माइक्रोलेसिथल इनको आप कहते हैं। प्लेसेंटा आपको समझ में आया, एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन समझ में आई, अंडा आपको समझ में आया, इंटरनल फर्टिलाइजेशन आपको समझ में आया, ठीक है। तो ये सब मैमल के कैरेक्टर माने जाते हैं, ठीक है। So this is the structure, reproductive system हम लोग पढ़ ही रहे थे, तो देख लीजिए। So this is the testes. ये हर ऑलमोस्ट हर मैमल का ये कैरेक्टर होता है। We they have testes, they have epididymis, they have prostate, vasa deferentia, seminal vesicle. ये सब आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा भी होगा। जो चीज़ मुझे बतानी है वो मैं आपको बता देती हूँ कि human beings have the ovary, ठीक है, फीमेल हैज द ओवरी जबकि मेल हैज द टेस्टीज, ठीक है, testes, okay. Male has the penis which is a copulatory organ, seminal vesicle, prostate और आपकी बल्बोयूरेथ्रल, ये तीनों इनकी ग्लैंड्स होती हैं। ह्यूमन बींग्स में जो आपकी जो फीमेल होती है उसमें भी बहुत सारी ग्लैंड होती हैं, ठीक है। नाउ वासा डिफरेंशिया, इफरेंशिया, ये सब स्ट्रक्चर होते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के, ठीक है। आई बात समझ में? नाउ अब हम लोग किसकी बात करते हैं, ध्यान से समझेंगे। तो ये मैमल्स के कुछ कैरेक्टर हुए। अब मेरी बात को ध्यान से समझना।
एक और कैरेक्टर होता है, बिल्कुल ध्यान समझो, आ, आ, जैसे कि मैं बात करती हूँ निपल्स की, ठीक है। मैमल्स में मेल और फीमेल दोनों के पास निपल्स होते हैं, but female have ability to feed their young ones, males do not. जबकि there there are three sub phylum of the, there is three sub classes कह दो तो, या मैं इसको सब फाइलम क्या कहूँ, मैं इसको ग्रुप कहती हूँ। There are three groups of the mammals, ठीक है। Number one is the prototherians, number two is metatherians and number three is eutherians, ठीक है। अब समझना, ह्यूमन बींग्स की अगर तुम बात कर रहे हो तो they have well developed mammary gland and they have nipples too. But prototherians की बात करते हैं तो मैमल्स को तीन ग्रुप्स में हम लोग डिवाइड करते हैं, ठीक है। तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया हम लोगों ने, प्रोटोथीरियंस, मेटाथीरियंस और यूथीरियंस, ठीक है। इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, फिर अपन आगे बात करेंगे। Now let's start, what is a prototherians. Actually ये जो है ना बच्चों, ये इसका सब क्लास है। Actually it is not sub phylum, it is a sub class. और इनके बहुत सारे ऑर्डर्स हैं, पर वो आपको पढ़ने नहीं है तो कोई मतलब नहीं है। सीधी सीधी अपन बात करते हैं सब क्लास, ठीक है। देखिए क्या है प्रोटोथीरियंस, बात करते हैं अपन लोग, ये नहीं आएगा कि क्लास क्या है, फाइलम क्या है, इसके क्लास हैं, फिर इसके सब ऑर्डर हैं, फिर ऑर्डर, इतना क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना नहीं है। सीधी बात करते हैं पर मैमल्स को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, prototherians, metatherians, eutherians. Let's talk about the prototherians. Theria, theria का मतलब क्या होता है? थीरिया का मतलब जो प्लेसेंटा बनाए। अब ये प्लेसेंटा नहीं बनाते, ठीक है, ये प्रिमिटिव एनिमल्स हैं, ये कोई प्लेसेंटा फ्लेसेंटा नहीं बनाते, तो उसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं बनाएंगे ये। ये ओविपेरस होते हैं, ये अंडे देते हैं, आई बात समझ में? ओके, तो प्लेसेंटा बनने का तो कोई चांस इनके पास है ही नहीं, ठीक है। नाउ इनके पास जो मेल होता है और फीमेल होता है, इनके पास दोनों के पास निप्पल्स एक्टिव होते हैं, ठीक है। मेल और फीमेल दोनों जो है ना, ये अपने स्किन से, एक्चुअली तो मेरे निपल्स वगैरह तो कुछ है नहीं, तो ये अपने स्किन से बच्चों को अपने बाल के थ्रू जो है फीड कराते हैं, ठीक है। कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं होता इनके पास। Even they don't have anus, they have cloaca, ठीक है। Even they don't have corpus callosum. अच्छा, मेल और फीमेल दोनों बच्चे को फीड कराते हैं, it is called as gynaecomastia, ठीक है। तो ये क्या शो करते हैं, ये शो करते हैं, let me write this with the black pen, ठीक है, ये शो करते हैं गायनेकोफो, ओके, हम्म, तो ये शो करते हैं गायनेकोमेस्टिया, ठीक है, ये शो करते हैं गायनेकोमेस्टिया। कोई दिक्कत परेशानी? तो प्रोटोथीरियंस होते हैं, ये अंडे देते हो हैं, इनके पास कोई वेल डेवलप्ड कैरेक्टर नहीं है, इवन इनके पास ना ईयर पिन्ना भी नहीं होता। तो अगर आप इस, it is the echidna, तो अगर आप इनका ईयर पिन्ना खोजने की कोशिश कर रहे हैं तो ईयर पिन्ना भी आपको दिखाई नहीं देगा, ठीक है। इनका जो टेस्टिस होता है ना, वो एब्डोमेन में होता है, पेट के अंदर होता है, ठीक। तो ये गायनेकोमेस्टिया शो करते हैं, मेल और फीमेल दोनों एक्टिव होते हैं और मेल और फीमेल दोनों अपने बच्चों को फीड करा सकते हैं, ठीक है।
ऑर्निथोराइंकस मैंने बर्ड बता दी थी क्या, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। ऑर्निथोराइंकस, डक बिल्ड प्लैटिपस, ये अंडे देने वाले मैमल्स होते हैं। And Tachyglossus, echidna, spiny ant eater, ant खाते हैं, ठीक है। अगला जो ग्रुप है मैमल्स का वो है मेटाथीरियंस ग्रुप। आइए देखें क्या है। ये ओवोविविपेरस होता है, ठीक है। ओवोविविपेरस का मतलब क्या होता है कि इनके पास जो है तो, अ, दे हैव, दे हैव पिन्ना, ठीक है, दिख रहा है आपको पिन्ना में। So they have pinna, ear pinna, they have two vagina, they have two clitoris, they have two, uh, uterus, they have two things इनकी बॉडी में होते हैं, कैंगरू में मोस्टली की अगर उसकी बात करें। इनके पास वो कार्पस कैलोसम जो मैंने आपको सेरिब्रम अटैच करने वाला स्ट्रक्चर बताया था ना, वो नहीं होता इनके पास, ठीक है, ओके। तो अच्छा, इनके साथ एक कहानी ये है, ध्यान समझिए। इनके अगर आप देख रहे हैं कि कैंगरू के अंदर एक पाउच होता है, देखिए प्लेसेंटा जो होता है वो माँ और बच्चे के बीच में जब बन जाता है, ध्यान समझिए, प्लेसेंटा जब माँ और बच्चे के बीच में बनता है तो कंटिन्यूसली माँ बच्चे को न्यूट्रिशन देती रहती, देती रहती, देती रहती। पर अगर आप सोचिए किसी का प्लेसेंटा ना बने, बच्चा अंडर डेवलप्ड रहे, तो बच्चा बाहर निकल जाएगा, बिना डेवलप हुए हो सकता मर जाए। तो ये क्या करते हैं, बच्चे को डिलीवर्ड नहीं करते। इनके पास ना एब्डोमेन पे एक पाउच जैसा होता है जहां पर ये बच्चे को रख लेते हैं और फिर जो है अपना न्यूट्रिशन जो है इनको देते रहते हैं, देते रहते हैं। जब बच्चा पूरा डेवलप होता है तो ये इसे पाउच से बाहर कर देते हैं। इन्हें आप मार्सुपियल्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? इन्हें आप मार्सुपियल्स भी कहते हैं। कोई दिक्कत इसमें? इसका एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कैंगरू, ठीक है, ओके। एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ ओपोसम, ठीक है। एक एग्जाम्पल तो कहाँ कैंगरू है और एक और जो है तो एग्जाम्पल है ओपोसम। बहुत सारे दांत होते हैं, शॉर्टेस्ट गेस्टेशन पीरियड पूरे Animal Kingdom में इसका है, ठीक है। नाउ यूथीरियन, यूथीरियन बच्चा देते हैं, कोई टेंशन नहीं है। यूथीरियन जो ग्रुप है, अ, मैमल्स का, कोई टेंशन नहीं है। नौ महीने तक, अ, जो है माँ <clears throat> बच्चे को अपने पेट में रखती है। माँ और बच्चे के बीच में एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक टिश्यू बन जाता है जिसे आप प्लेसेंटा कहते हैं। प्लेसेंटा के माध्यम से माँ अपने बच्चे को न्यूट्रिशन देती रहती है। So what is a prototherians? Placenta नहीं बनाते और सबसे प्रिमिटिव है। प्रोटो मतलब प्रिमिटिव। उसके बाद आए मार्सुपियल्स, मेटाथीरियंस, और उसके बाद आए यूथीरियंस, विविपेरस बच्चों को जन्म देते हैं। So this is the echidna spiny anteater. Look at the skin, they have spiny skin. Look at the kangaroo and look at this young gentleman. Now, हालांकि ये नहीं आएगा, ठीक है, मैंने आपको ओपोसम का भी एग्जाम्पल बता दिया, इसको डाइडेल्फिस कहते हैं, ओके। नाउ मैमल्स को हम लोग बहुत सारे ऑर्डर्स में डिवाइड करते हैं। आपको ऑर्डर्स नहीं याद करने हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। You don't have to remember the orders, please always remember, ठीक है, आपको नहीं याद करने हैं, ठीक है। इंसेक्टिवोरा बस मैंने आपको बता दिया है कि थोड़ा सा देख लीजिए आप, ठीक। ऑर्डर वन सॉरेक्स इंसेक्टिवोरा, जितने भी इंसेक्ट लाइक मैमल्स होते हैं जो कूदते फांदते रहते हैं वो सब इसके अंदर आते हैं, जैसे श्रीव्स। डर्मेप्टेरा, ठीक है, इसे फ्लाइंग लीमर्स कहते हैं। लीमर्स आप देख सकते हैं इंटरनेट पे, उसका इमेज मैं नेक्स्ट क्लास में लगा के दिखा भी दूंगी ऑर्डर्स के, ठीक है। इसके अंदर फ्लाइंग लीमर्स आते हैं। चीरोप्टेरा के अंदर बैट्स आते हैं, ठीक है, चीरोप्टेरा ये सब इसके अंदर बैट्स आते हैं। रोडेंशिया जो रोडेंट्स होते हैं जैसे कि रैट, इसके अंदर आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे एंट ईटर्स ईडेंटेटा, ठीक है, इसके अंदर आता है armadillo, it show the polyembryonic, एक बार में बहुत सारे एम्ब्रियोनिक डेवलप होते हैं। फीलोडोटा, स्केली एंटीटर, इसके अंदर स्केली एंटीटर्स आते हैं, ठीक। ऑर्डर सेवन लोगोमॉर्फा, इसके अंदर आता है ऑरिक्टोलैगस रैबिट। ऑर्डर एट कार्निवोरस, इसके अंदर जितने भी मांसाहारी मैमल्स हैं, कुत्ता है, बिल्ली है, शेर है, बाघ है, चीता है, लोमड़ी है, सब इसके अंदर आते हैं। कैनस फेमेलिस डॉग का लिया भी हुआ है। सिटेशिया, सिटेशिया के अंदर आती है ब्लू व्हेल, ठीक है। सिरेनिया, इसके अंदर आती है सी काउ, ओके। ट्यूब्यूलोडेंटेटा, इसके अंदर आते हैं, इस ट्यूब्यूलोडेंटेटा के अंदर ऑर्किड आते हैं, इस ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट नहीं है। प्रोबोशिडिया के अंदर एलिफेंट्स आते हैं, जितने भी एलिफेंट, एलिफेस इंडिका। हाइरा हाइरिकॉइडिया, इसके अंदर हाइरा आता है, ठीक है। एरिटोडेक्टाइला, इसके अंदर शीप आती है। पेरिसोडेक्टाइला, इसके अंदर हॉर्स आते हैं। प्राइमेट्स, प्राइमेट्स के अंदर लीमर आते हैं, ठीक है। अब आपने क्या देखा, you shows you what you can see, क्या देखा तुमने? तुमने देखा बहुत सारे ऑर्डर्स तुमने देखे, देखे कि नहीं देखे? पर इन ऑर्डर्स में आपको इन ऑर्डर्स को याद करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मैंने सिर्फ आपको बताया कि मैमल्स में करीब पंद्रह से सोलह ऑर्डर्स होते हैं। इसके ये एग्जाम्पल होते हैं। एग्जाम्पल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैमल्स का एग्जाम्पल नहीं आता। एक्चुअली मैंने आपको बताया कि मैमल्स की जो तीन ग्रुपिंग है ना, प्रोटोथीरियन, मेटाथीरियन, यूथीरियन, इनमें से एक सवाल आ सकता है। कौन सा सवाल आ सकता है कि मार्सुपियल क्या होते हैं, ठीक है। आपको उसमें पूछा जाएगा पाउच वाले, प्लेसेंटा वाले, मेमोरी ग्लैंड वाले, तो आपको बताना होगा कि पाउच वाले, ठीक है। और क्या क्वेश्चन आ सकता है मैमल्स में, देखिए मैमल्स में और क्या कह सकते हैं, मैमल्स को मैमल्स क्यों कहते हैं ये भी जो है तो एग्जाम्पल में आ सकता है। फिर उसके बाद इसमें क्या आ सकता है मैमल्स में, देखिए ये मैं आपको बताना, ये वाला डायग्राम शायद मैंने एक्सप्लेन नहीं किया। तो मैमल्स में और क्या होता है, it is the structure of a dog, ठीक है। इनके पास स्कल होता है, लुक एट दिस, तो they have skull, look at this, they have skull, look at, they have neck ना, तो नेक होता है, जॉ बोन होती है। अच्छा, इनका जो जॉ होता है ना वो क्रेनियोस्टाइलिक टाइप का होता है। क्रेनियोस्टाइलिक टाइप का मतलब ये है कि इनका जो जॉ होता है वो खोपड़ी से जुड़ा हुआ रहता है। अपना जॉ देखो कौन सा जॉ हिलता है, लोअर जॉ हिलता है, ठीक है, ओके। तो वैसे ही चिड़िया के साथ भी ऐसा है, चिड़िया की भी लोअर बीक हिलती है, ओके। दे हैव ह्यूमरस, ठीक है, this is the humerus human being में। Sternum, it is a middle bone जिससे रिब्स जुड़ी होती है। They have radius and ulna, radius ulna, ठीक है, okay, radius ulna. Next is पैर में है इनके पास, फोर लिम्स में इनके पास रेडियस अल्ना जैसे आपके पास है, और हिंड लिम्स में they have tibia fibula, बहुत टाइप की हड्डियां हैं। रेडियस अल्ना यहाँ पे होती है, टीबिया फिबुला पैर में होती है। कॉडल बोन पीठ पूछ वाली हड्डी, फीमर जांग वाली हड्डी, पेल्विस कमर की हड्डी, डॉर्स लंबर कमर की हड्डी, बैकबोन, अल्ना ये सब हाथ की हड्डियां हैं, मेटाकार्पल कलाई की हड्डियां, ठीक है, कलाई की हड्डी कार्पल, ये होती कार्पल, मेटाकार्पल, फेरेंजेस, ठीक है। तो ये सब हड्डियां, it is the endoskeleton of any type of mammals, ठीक है। तो मैमल्स में ये सारी चीज़ें होती हैं, क्या सवाल आने वाला है ये भी मैंने आपको बता दिया। सो आई होप कि आपको मैमल्स के बारे में अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं रखना बच्चों, कंफ्यूजन मुझे दे दो, सारी टेंशन मुझे दे दो। In the next class I will tell you, this is all. Mammals में इसके अलावा आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, एनसीईआरटी बच्ची है, पर नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। So see you in the next class.